हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो और चैनल अगर आपके पास याउमी का मी A3 का डिवाइस है सुगाज फाइनल आप देखेंगे आपको मी A3 डिवाइस के लिए लेटेस्ट न्यू एप्रिल का अपडेट रोलिंग आउट होना चालो हो चुका है अपडेट के बद क्या कुछ आपको चैन्जेश देकने को मिल जैता है कौन को से पुराने बक्स को फ्रीक्स किया गया साथित् Benjamin साद हो सुगाज अगर आपके पास शामी का मी A3 का डिवाइस है तो दोस्तेजिवे को शुडू से लेकर लासक जरू देखते हैं तो चिलेगा शुरू करता है आज का सुगाज आप मैं से कापे सारे लोगों ने मुझे कमेंस करके पूचा था कि मी A3 device में एप्रिल का न्यू अब्रिट कब तक रूलिंग आट हो सकता है सुगाज फाइनली कल से देखेंगे आपको ग्लोबल एंड इंडियन यूदर्स के लिए देखेंगे 12.0.8.0 का लेटेस अब्रिट जो की एप्रिल का लेटेस अब्रिट में रूलिंग आट होना चालो हो चुका है सुगाज सिस्टीम अब्रिट में जाएंगे आपको 36 MB का लेटेस अब्रिट मिल जाएगा जो की एप्रिल मन्त का लेटेस अब्रिट है मतलब कि आपको गूगल का लेटेस्ट सेकूरिटी पैच लिवल मिल जाता है कुछ पुराने बक से उसको भी फिक्स किया गाए जैसे कि लैगिंग के शियूस है लेकर अब्रिट को इस्टाल करें बाद देखेंगे आपको सिस्टेम में क्या कुछ चेंजस देखने को मिल जाते है उससे पहले दोस्तों में आपको एक जरूरी बात बताना चाहता हूँ अगर आपके पास Mi A3 का डिवाइस है और दोस्तों अगर आपके Mi A3 डिवाइस के लिए आपको कुछ प्रीमियम बैक केस कवर चाहिए तो उसकी जो लिंक के में आपको नीचे डिस्क्रिक्शन में प्रोवाइड किया है तो अगर आपके Mi A3 डिवाइस के लिए अगर आपको बेस्ट प्रीमियम बैक केस कवर चाहिए तो डिस्क्रिक्शन में दिया गया लिंक से उसको पर्चेस कर सकते है तो दोस्तो फाइनली मैंने अपने Mi A3 डिवाइस में एप्रील का लेटेस अब्डेट जो की 12.0.8.0 का लेटेस अब्डेट सक्सेस्फिल इंस्टॉल करके देखा है दोस्तो अब्डेट में जैनिक बद आप चेक करके देखेंगे आपको लेटेस वरजन के साथ अब्डेट देखने की मिल जाता है साथी साथ बात करेंगे आपको Google Play सिस्टीम को जो अप्डेट है एक मार्च का लेटेस्ट अप्डेट मिल जाता है उसके बात करेंगे Android Security Patch Level जो कि आपको लेटेस्ट पांच एप्रिक का Android Security Patch Level देखने को मिल जाता है जो कि आर काफी अची बात है सो दोस्तो सिस्टीम में देखेंगे आपको ऊरॉल काफी बेस्ट अप्टिमाजिशन किया गा है लेटेस्ट सिकुर्ट पांच लेवल एंड गूगल प्लेव प्रूटे के वज़़से इसके बात करेंगे बैटरी के बार में कापे सरे लोगों की केमर्स आते रहे थे गया बै के बेटर बैक भर कम आपको यह इसके बद एंस सेटीम है आपको डिस्प्लेइ के सटीं में शीकर की कश भी ऐब Jorge के अरवा अब ही तक आफ इस्मंड़े नहीं किया है अभी तक atto call recording के features कब तक देखने को मिल सकता है लेकर अगर आपको डालर पेड में atto call recording feature को enable करना है तो easily enable कर सकते है क्योंकि जो phone का डालर पेड है मतलब की google का डालर पेड है उसमें देखेंगे beta के रूप में आपको एक update देखने को मिला है तो simple आपको जाना है play store में जो गूगल का phone डालर का application उसको simple आपको update करना है अगर आपने नीचे जो beta option रहता है मतलब की beta developer का option रहता है उसको join नहीं किया तो simple उसको join कीजिए जो से beta join करने बाद फिर से उपर के side में एक update आएगा उसको simple enable करना है बीटे update करने बाद आप देखेंगा आपको डाइलर पैड में एक्टो कॉल recording का feature मिल जाएगा जो कि आप किसी भी Google के डाइलर वाले phones में enable कर सकते हैं या फिर मी A3 device में उसको enable कर सकते हैं इसके बाद उसका कापी सारे लोगों के मुझे अभी भी comments आते रहते कि अब्डेट इस्टॉल करने बाद में A3 device में जो screenshot capture करने का shortcut से उसको यह पर missing किया गया है लेकिन आप देखेंगा आपको screenshot capture करने के लिए volume down plus power button आपको single press नहीं करना है बलकि आपको long press करने के बाद आप देखेंगा आपको screenshot यह पर capture होता है साथी साथ दोस्ता को screenshot capture करने बाद share plus आपको editing का button मिल जाता है so editing में देखेंग और भी कुछ optimization आपको देखने को मुझाता है एंड दोस्तो इस update के बाद मुझे इस phone में एक issue देखने को मिला है मतलब है चोटा सा problem देखने को लेकिन इस update के बाद थोड़ साथ को slow देखने को मिल सकता है इसके बात करेंगे इस update के बाद camera कैसा optimize किया गया है तो दोस्तों camera में ज्यादा कुछ खास इसमें बोलने के लिए नहीं क्योंकि दोस्तों इस update के बाद आप देखेंगे कैमेरे में आपको किस भी प्रकार से latest feature को इंट्रोडूस नहीं कि है क्योंकि दोस्तों जैसे कि last update के बाद जैसे camera quality थी वैसे की वैसे camera quality मुझे इस update के बाद भी देखने को मिली है आप देखेंगे जो रेर camera के quality है वह quality आपको जैसे कि वैसे देखने को मिल जाएगी जैसे कि last update के बाद देखने को मिली थी color announcement के बाद में बात करेंगे तो color announcement काफी अच्छा है उसके बाद edge detection देखेंगे portrait shot के लिए उसके बाद जो portrait shot में देखेंगे आपको जो object है उसकी image quality देखेंगे वह भी काफी अच्छी है लेकर दोस्व बात करेंगे selfie camera के बार में तो दोसो selfie camera में मुझे कुछ भी आपर changes देखने को नहीं मिला है जैसे कि दोसो last update के बाद camera quality दी selfie camera की वैसे कि वैसी selfie camera की quality मुझे इस update के बाद भी देखने को मिली है तो दोसो overall जो selfie camera हुए आपर कुछ भी optimize नहीं किया गए इस April update के बाद तो देखते हैं कि next update के बाद selfie camera में आपको क्या कुछ optimization देखने को मिल सकता है सुगज आज के स्विडियमी में आपको बस इस April update के बाद full review देने वाला था क्या कुछ आपको changes देखने के मिलते हैं क्या कुछ आपको bugs fix किया गए सुगज वीडियो पसंद है तो like करो share करो अपने दोस्तों के साथ और फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you bye bye take care